एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, टेंशन हो रहा है, टाइम टेबल बनाना है और उसे सक्सेसफुली फॉलो भी करना है, तो बने रहें इस वीडियो में। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। मुझे पता है कि बहुत कम समय बचा है और आप सबके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टाइम टेबल के बारे में, जो आज तक हमसे कभी फॉलो हुआ ही नहीं, क्योंकि हमने कभी फॉलो किया ही नहीं है। तो हम ज़ीरो, लेकिन टाइम टेबल ऐसा बनाते हैं जैसे हैं हम hero. Anyways, jokes apart, now let's get started. दोस्तों, ऐसा समझ लीजिए कि आपको एक कार मिली है और आपको कार चलाने भी आती है। जिसने आपको वो कार दिया है वही इंसान आपको चाबी भी दे रहा है और कह रहा है चलो। आप कहोगे कहाँ चलना है? फिर से उसने कहा चलो। अब इस सिचुएशन में आपको पता ही नहीं है कि चलना कहाँ है। आप उसके कहने पर गाड़ी तो चलाने लगोगे, लेकिन एक रोड से बस दूसरे रोड पे ही चलते रहोगे, चलते रहोगे, आपको कुछ भी नहीं पता। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि आपके पास कोई गोल नहीं है, यानी आपको पता ही नहीं है आपको कहाँ जाना है। क्योंकि आपके पास कोई गोल नहीं है, आप ज़रा भी क्लियर नहीं हो और आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो। उसी तरह से सबसे पहले आपको अपना टाइम टेबल बनाते समय अपना गोल डिसाइड करना है, अपना ऑब्जेक्टिव डिसाइड करना है। आप एक टाइम टेबल का शीट ले लीजिए, उसके बाद उसके ऊपर सबसे पहले अपना गोल लिखिए कि आखिर आपको बनना क्या है। किसी को डॉक्टर बनना होगा, किसी को इंजीनियर बनना होगा, किसी को सीए बनना होगा, किसी को सिंगर बनना होगा, किसी को कोरियोग्राफर बनना होगा। आपको जो भी बनना है आप उसे लिख दीजिए। ये तो है आपका लॉन्ग टर्म गोल। इस लॉन्ग टर्म गोल के नीचे आपको लिखना है शॉर्ट टर्म गोल कि आपको अपने ट्वेल्थ या आप जो भी क्लास में हो इसमें आपको कितने मार्क्स लाने हैं, कितने परसेंटेज लाने हैं, कि क्या आपको एवरेज मार्क्स लाने हैं सिक्सटी टू सेवेंटी के बीच में, या फिर आपको गुड मार्क्स लाने हैं सेवेंटी टू एटी के बीच में, या फिर आपको वेरी गुड मार्क्स लाने हैं एटी टू नाइन्टी के बीच में, या फिर एक्सीलेंट मार्क्स लाने हैं ninety two you know hundred के बीच में। इन दोनों गोल्स को लिखने से, यानी कि अपना लॉन्ग टर्म और अपना शॉर्ट टर्म गोल लिखने से आपके अंदर एक क्लैरिटी आ जाएगी और आप बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होंगे। अब जब आप अपना लॉन्ग टर्म गोल लिख रहे होंगे तो डॉक्टर, इंजीनियर, सीए या फिर और भी सारे जो भी होंगे, इन सब में तो पढ़ाई की ज़रूरत है। आप कहेंगे हाँ पढ़ाई की तो अपने को ज़रूरत है, लेकिन सिंगर, कोरियोग्राफर या फिर कोई स्पोर्ट्स पर्सन या फिर कोई आर्टिस्ट, इन सबको पढ़ाई की क्या ज़रूरत है, ये आपके माइंड में एक बहुत बड़ा सवाल होगा।
लेकिन एक बात याद रखना, पढ़ाई करने से आपको सिर्फ मार्क्स नहीं मिलते हैं। अगर आप अच्छे से पढ़ाई करते हो तो आपको उससे मिलता है नॉलेज, और आपका मेन मोटो पढ़ाई से मार्क्स नहीं नॉलेज ही होना चाहिए। क्योंकि मार्क्स तो आप एक रात पहले भी पढ़ के या फिर चीटिंग करके कैसे ना कैसे ला लोगे, लेकिन नॉलेज आप वैसे नहीं ला पाओगे। आप चाहे कोई भी फील्ड में जाओ, आजकल हर फील्ड में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और हर जगह नॉलेज चाहिए, और नॉलेज आपको कहाँ से मिलेगी? पढ़ाई से ही मिलेगी, बुक्स पढ़ने से ही मिलेंगे। कुछ लोग तो ये एक्सक्यूज़ देते हैं कि अंबानी, बिल गेट्स ये सब तो ड्रॉप आउट्स हैं, इन लोगों ने क्या पढ़ाई करी है, लेकिन तो भी देखो आज कहाँ हैं। तो ये सिर्फ कॉमेडी वीडियोस में ही अच्छे लगते हैं और अपने आप को दिलासा देने के लिए ही ये सब ठीक है, लेकिन एक्चुअल में तो आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि ये लोग कितना पढ़ते हैं, कितने बुक्स पढ़ते हैं। इतनी मोटी-मोटी किताबें ये लोग कुछ दिन में ही ख़त्म कर देते हैं। हमसे यहाँ पर एक अनएम्प्लॉयमेंट का चैप्टर या एक पॉवर्टी का चैप्टर नहीं पढ़ा जाता है और ये लोग इसके ऊपर पूरी किताबें पढ़ लेते हैं। क्यों? ये लोग समझने की कोशिश करते हैं, ये लोग नॉलेज लेने की कोशिश करते हैं कि चलो इतना अनएम्प्लॉयमेंट है तो कौन सा प्रोडक्ट बनाए कि वो हमारी इकोनॉमी को बूस्ट करेगा और फिर उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा अपने बिजनेस में। इतना सब करने के लिए ये लोग बुक्स पढ़ते हैं और बुक्स में इतनी पावर भी है कि वो कुछ भी करवा सकती है। अपने बॉडी को फीड करने के लिए ना जाने आप क्या क्या खाते रहते हो, दिन में कभी वो कभी ये कभी वो कभी ये, बट आप अपने दिमाग को क्या खिलाते हो? कुछ भी नहीं। अपने दिमाग को अगर आपको कुछ खिलाना है, अपने दिमाग को आपको ग्रो करना है, तो आपको अपने मेमोरी के अंदर इंफॉर्मेशन डालनी होगी, नॉलेज डालनी होगी। और ये सब आपको कहाँ से मिलेगा? बुक्स से मिलेगा, चाहे वो कैसी भी बुक हो, आपकी कोर्स की बुक्स हो या फिर कोई अलग टाइप के बुक्स। मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि पढ़ाई आप सिर्फ नॉलेज के लिए कीजिए, आप ऐसी पढ़ाई कीजिए कि आपको नॉलेज भी मिले और आपको मार्क्स भी मिले। तो चलिए फिर से आ जाते हैं अपने टॉपिक पर। आपने एक टाइम टेबल के लिए शीट ले लिया है और उसमें अपने दो गोल्स भी लिख दिए हैं, एक लॉन्ग टर्म और एक शॉर्ट टर्म। अब हमने गोल तो लिख लिया, लेकिन अब हमें ज़रूरत है एक माइंड मैप की, यानी कि एक ऐसे नक्शे की जिसकी हेल्प से हम इस गोल तक पहुँच सके। तो मेक अ माइंड मैप में सबसे पहला पॉइंट आता है इवेल्युएट। आपको किसे इवेल्युएट करना है? सबसे पहले आपको इवेल्युएट करना है अपने सिलेबस को। अपने सारे सब्जेक्ट्स का लिस्ट बना लीजिए, उसमें कितने चैप्टर्स हैं वो भी लिख लीजिए और कौन से सब्जेक्ट आपके लिए इजी है, हार्ड है, ये भी लिख लीजिए। अब आपने अपने सब्जेक्ट्स को इवेल्युएट कर लिया है, अब अपने आप को इवेल्युएट कीजिए।
कोई भी पेपर ले लीजिए, पेन ले लीजिए और उसके बाद सोचना शुरू कीजिए कि आप जनरली कितने बजे उठते हो, आपको अपना routine वर्क करने में कितना टाइम लगता है, आपके स्कूल कितने घंटे के लिए होते हैं, ऑनलाइन है तो आवर्स में आप लिख दीजिए, आपकी ट्यूशन कितने बजे तक होती है, यानी कितने घंटे की होती है, आपका routine वर्क प्लस आपका स्कूल टाइम प्लस आपका ट्यूशन टाइम, इन सबको मिलाने के बाद आप देखिए कि आप कितने घंटे इन सब चीज़ों में लगा रहे हैं। उसके बाद उसमें ऐड कीजिए अपना स्लीपिंग टाइम और फिर देखिए कि आपके पास कितना टाइम बच रहा है। क्या आप उस टाइम में पढ़ाई ही करते हो या फिर आप उस टाइम को वेस्ट कर रहे हो। देखिए, जो भी आवर्स आपके पास निकल के आए, ये आवर्स आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है और आप जब अपना रियल वाला टाइम टेबल बनाओगे तो आपको इतने ही आवर्स रखने हैं अपनी पढ़ाई के लिए। अगर आप इससे ज़्यादा रख लोगे तो I am sure आप वो टाइम टेबल फॉलो नहीं कर पाओगे। तो ये आवर आपके पास आया कहाँ से? ये आया routine वर्क आपको करने में कितना टाइम लगता है उसे प्लस कीजिए। आप अपने स्कूल में कितने आवर्स देते हैं उसे प्लस कीजिए। ट्यूशन क्लासेस में आपके कितने आवर्स जाते हैं इन्हें प्लस कीजिए। और फिर जो आपके पास टाइम बचा इसे आप अच्छे से अपने दिमाग में रख लीजिए। मैं यहाँ पर आपको कोई टाइम टेबल बना के नहीं दे रही हूँ कि आपको इतने बजे उठना है, फिर ये पढ़ना है, फिर वो पढ़ना है, नहीं। मैं तो आपको वो सारे एलिमेंट्स बताने वाली हूँ जिसकी हेल्प से आप एक अच्छा टाइम टेबल बना सकोगे और उसे आप फॉलो भी कर पाओगे। अब आपने अपने गोल्स लिख लिए, अपना माइंड मैप बनाने के लिए अपने आप को इवेल्युएट भी कर दिया। अब चलिए सच में आपका वो माइंड मैप रेडी करते हैं, यानी कि आपका टाइम टेबल रेडी करते हैं। सबसे पहले तो उठने की ही बात आती है टाइम टेबल में। तो मैं आपको बता दूं कि आपको हमेशा जल्दी उठने पर फोकस करना चाहिए, ना ही कि रात को देर तक पढ़ने पे, क्योंकि हमारी बॉडी को गॉड ने इसी तरह से क्रिएट किया है कि हम सुबह काम करें और रात को हम सोएं। और आप इसे खुद भी ट्राई कर लो ना, पूरे दिन आप सो और रात को आप काम करो। आप जब रात को काम करोगे आपका एनर्जी लेवल बहुत कम रहेगा, आप टायर्ड फील करोगे, आप स्लीपी फील करोगे, बट दिन में ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। यहाँ पर मैं आपको तीन टाइम बता रही हूँ, आपको जो कन्वीनियंट लगे आप उसे चूज़ कर सकते हैं। या तो आप रात को नौ बजे सोइए और चार बजे उठिए, या फिर आप रात को दस बजे तक सो जाइए और पाँच बजे उठिए, या लास्ट आप ग्यारह बजे सोइए और छः बजे उठिए। इसके लेट आपको नहीं सोना है और ना ही जागना है।
इनमें आपको सात घंटे की नींद भी मिल रही है, जो आपके बॉडी के लिए एकदम सफिशिएंट है। एक बार आप सो के उठ गए तो तुरंत ही अपना बेड एकदम ठीक कर दीजिए, परफेक्ट कर दीजिए, ताकि आप उस पर दोबारा सोने ना जाएं। अपने आप को कह दीजिए कि भाई अब मैं उठ गया हूँ या उठ गई हूँ और वापस मुझे नहीं सोना है। जब आप सुबह उठ रहे हो तो ये बात याद मत करो कि मैं जल्दी उठ रहा हूँ, पाँच बज रहे हैं, मैं इतनी जल्दी क्यों उठ रहा हूँ। बस ये बात याद रखिए कि यार आप सोए भी तो बहुत जल्दी थे, दस बजे, तो अब उठने का टाइम हो चुका है। और अगर आप जल्दी जागेंगे तो आपके पास ज़्यादा टाइम भी होगा जिसमें आप अपने सारे काम बहुत अच्छे से कर पाएंगे। एक बार आप उठ गए, फ्रेश हो जाइए, पानी वानी पी लीजिए, एकदम से उठ के पढ़ने मत बैठिए प्लीज़। इनफैक्ट मैं आपको ये कहूँगी कि अगर आप चार बजे उठते हो तो कम से कम चार बीस या चार पच्चीस तक अपने आप को फ्रेश करो, क्योंकि अब आपको पढ़ाई करनी है। पाँच बजे उठते हो तो पाँच बीस या पाँच पच्चीस, और छः बजे उठते हो तो एटलीस्ट छः बीस या छः पच्चीस तक फ्रेश हो जाओ अच्छे से, ताकि जब आप पढ़ने बैठो तो आपको बिल्कुल नींद न आए और आप फ्रेशली पढ़ सको। आप उठे, उसके बाद थोड़ा बहुत चल लीजिए, फिर पानी पी लीजिए, फ्रेश हो जाइए और उसके बाद पढ़ने बैठिए। और अब आप बिल्कुल तैयार है अपने पहले study सेशन के लिए। याद रखिए, आप जो टाइम टेबल बना रहे हैं उसमें आपके टोटल study सेशंस जो होने वाले हैं वो आपके टोटल सब्जेक्ट्स के बराबर होने चाहिए। जैसे कि अगर आपका पाँच सब्जेक्ट है तो एटलीस्ट आपको पाँच study सेशंस रखने हैं, छः है तो छः, सात है तो सात और मैक्सिमम आठ है तो आठ study सेशन भी रखिए। मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आपको हर study सेशन को दो दो घंटा, एक एक घंटा खींचना है, बिल्कुल नहीं। आप अपने हार्ड सब्जेक्ट के लिए पचास मिनट भी रख सकते हो और अपने आसान सब्जेक्ट के लिए तीस मिनट भी रख सकते हो, ये भी काफ़ी है। अब आप मुझे ये भी कह सकते हो कि क्या हम सिर्फ पचास मिनट देकर और तीस मिनट देकर अपना पोर्शन कंप्लीट कर पाएंगे, अपना सिलेबस कंप्लीट कर पाएंगे? जी बिल्कुल आप कर पाओगे, क्योंकि अभी आपके पास आपके एग्ज़ाम्स के लिए पाँच महीने हैं। इनफैक्ट उससे भी पाँच दस दिन ज़्यादा ही है। अगर आपने कंटिन्यूटी मेंटेन रखी, अगर आप लगातार पढ़ते रहे, रोज़ पढ़ते रहे, तो आप बिल्कुल ये कर लोगे। इनफैक्ट जब मैं टेंथ स्टैंडर्ड में थी तो मैंने अपने हार्ड सब्जेक्ट्स को सिर्फ फोर्टी फाइव मिनट्स ही दिया था, जैसे कि साइंस और मैथ्स, और इजी सब्जेक्ट लाइक हिंदी और गुजराती, इनको तो सिर्फ मैं पच्चीस मिनट ही करती थी, तो भी मेरे रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए थे। यहाँ पर टाइम लिमिट की तो कोई बात ही नहीं है, यहाँ पर बात है कंटिन्यूटी की। एनीवेज, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप ज़्यादा टाइम भी दे सकते हो, अगर कम टाइम है तो आप इसे फॉलो कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास सात सब्जेक्ट है तो आप अपने सेवन study सेशंस रखोगे, उसमें आपके दो सब्जेक्ट हार्ड है तो समझ लो आप उन्हें पचास पचास मिनट देते हो, यानी कि सौ मिनट्स।
which means one hour forty minutes. और आपके बाकी के जो पाँच सब्जेक्ट्स हैं वो आपके लिए थोड़े इजी हैं, तो आप उन सबको थर्टी थर्टी मिनट्स दे रहे हो, यानी कि वन फिफ्टी मिनट। और आवर्स में देखें तो टू आवर्स थर्टी मिनट्स, तो टोटल यहाँ पर हो रहा है फोर आवर्स टेन मिनट्स। तो क्या आप दिन में इतनी भी पढ़ाई नहीं कर सकते? जी आप बिल्कुल कर सकते हो। आपका जो पहला study सेशन हो, मेक श्योर कि उसमें आप हार्ड सब्जेक्ट ही चुनें। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ? क्योंकि आपको हमेशा दिन के शुरुआत में अपना मुश्किल काम ही पटाना है। इसके ऊपर तो पूरी की पूरी एक किताब लिखी जा चुकी है जिसका नाम है ईट दैट फ्रॉग फर्स्ट। यहाँ पर ऑथर ने फ्रॉग को मुश्किल काम से कंपेयर किया है और ऑथर ने कहा है कि आपको सबसे पहले ही उस गंदे से फ्रॉग को खा लेना है ताकि आप पूरे दिन बहुत टेस्टी खाना खा सको। उसी तरह आपको भी करना है। पहले अपने मुश्किल सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद आपके पास सिर्फ आपके इजी सब्जेक्ट्स ही बचेंगे। तो जो आपका पहला study सेशन होगा, मेक श्योर कि आप उसमें हार्ड सब्जेक्ट लें, फिर आप थोड़ा सा ब्रेक लेके एक इजी सब्जेक्ट ले लीजिए एंड फिर एक और हार्ड सब्जेक्ट पकड़ लीजिए। अब मैं आपको एक ओवरव्यू दे के बहुत अच्छे से समझा देती हूँ कि फाइनली आपको जब अपना टाइम टेबल बनाना है तो क्या-क्या चीज़ें अपने दिमाग में रखनी है। सबसे पहले प्लीज़ ट्राई कीजिए कि आप जल्दी सोएं और फिर जल्दी उठें। उसके बाद फ्रेश होके आपको अपने study सेशंस रखने हैं। study सेशंस रखने हैं, लेकिन पहले कौन सा सब्जेक्ट करना है? हार्ड। आप पढ़ाई करते समय ब्रेक भी ले सकते हैं, लेकिन हाँ 10 मिनट पढ़ के 15 मिनट का ब्रेक बिल्कुल नहीं लेना है। एटलीस्ट आप 40 या 50 मिनट तक खुद को अपने बुक्स में ही लगा कर रखिए, फिर आप ब्रेक ले सकते हैं। आप जो ब्रेक्स लेते हैं उसमें प्लीज़ टीवी या मोबाइल फ़ोन को टच भी मत कीजिए, नहीं तो ये ब्रेक नहीं होगा, ब्रेक लग जाएगा आपके study में। तो आखिर आपको करना क्या चाहिए अपने ब्रेक टाइम में? तो आप वॉक ले सकते हैं, या फिर आप अपना फेस वॉश कर लीजिए, या फिर आप अपने फैमिली मेम्बर्स वालों के साथ बातचीत कर लीजिए, या सिंपली आप बैठ जाइए, ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस ही कर लीजिए। ये सब करने से सच में आपका मन और आपका दिमाग शांत हो जाएगा, ना ही कि तेज़ तेज़ वॉल्यूम में मोबाइल में गाने चलाने से। इसके बाद जो आपको बात याद रखनी है वो है फीड योर बॉडी। अपने बॉडी को आपको अच्छी तरह से फीड करना है। आपको टाइम पे ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर करना है। बीच में अगर आपको भूख लग जाती है तो आप फ्रूट्स प्रेफर कीजिए। फ्रूट खाने से आपका एनर्जी लेवल मेंटेन रहता है, उसमें नेचुरल शुगर्स होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए वाकई बहुत अच्छा है और फ्रूट्स आसानी से डाइजेस्ट भी हो जाते हैं। आप जंक फूड्स और प्रोसेस्ड फूड्स बिल्कुल अवॉइड कीजिए। ये सब खाना कचरे खाने के बराबर है। आप कचरा इसलिए नहीं खाते हो क्योंकि वो अच्छा नहीं दिखता, और ये आप इसलिए खा पाते हो क्योंकि ये बहुत अच्छा दिखता है।
बट इन्हें खाने से आपको कुछ मिलता नहीं है। हाँ, आप ये जब खाते हो तो आपका पेट एकदम भरा भरा और आपको लगता है वाह कितनी एनर्जी आ गई। बट ये सारे फूड्स हमें इंस्टेंटली एनर्जी दे देते हैं, बूस्ट कर देते हैं, बट थोड़ी देर बाद हम पूरे के पूरे लो हो जाते हैं। और ये काजू बादाम वाला मुहावरा, ये अपने दिमाग पर ज़्यादा हावी मत होने दो। दिमाग होगा सब कुछ याद रहेगा, ये सब भूल जाओ। अगर आप काजू बादाम खाते हो ठीक है भाई, वेरी गुड, आप खाते रहिए, लेकिन नहीं भी खाते हो तो खा सकते हो तो खाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत हेल्दी होता है। बट अगर आप नहीं खा पाते हो तो कोई बात नहीं, तीन चार बार रिवीजन कर लोगे, वो आंसर दो तीन साल तक याद रहता है। बस घर का फ्रेशली प्रिपेयर्ड खाना खाइए, फ्रूट्स खाइए, पानी पीजिए बहुत सारा। आप अपने बॉडी को तो फीड करते हो, बट अपने माइंड पर भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। आपको अपने माइंड को भी फीड करना है। आप पढ़ते तो हैं, लेकिन एक्चुअल में एग्ज़ाम हॉल में मेन काम किसका है? आपके दिमाग का और आपके हाथ का। एग्ज़ाम हॉल में आपका दिमाग आपके आंसर्स को फटाफट रिकॉल करेगा और आपका हाथ उसे फटाफट से लिखेगा। तो आप ये बात को ध्यान में रखें कि आप कुछ ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस रोज़ रोज़ कर सकते हैं, जैसे कि अनुलोम विलोम या फिर कपालभाति प्राणायाम। इसमें कुछ भी ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, पाँच मिनट में तो ये हो भी जाएगा। और हाँ दोस्तों, बिल्कुल एक्सरसाइज करिए, एक्सरसाइज करने पे फोकस कीजिए, दस पंद्रह मिनट ही सही, बट आपको एक्सरसाइज करना है और आपको करना पड़ेगा, क्योंकि अभी अभी की जो अपनी सिचुएशन है इसमें हमें पूरे दिन खाली बैठना है, हम ज़्यादा काम नहीं कर पाते हैं। जब हमारा स्कूल चालू होता था, चलो हम पैदल या फिर किसी भी तरह से हिलते डुलते रहते थे, इधर से उधर जाते रहते थे, बट अभी हम अपने घर में हैं, सो हमारा फूड इजीली डाइजेस्ट हो सके, हमारा माइंड एकदम एक्टिव रहे, बॉडी एक्टिव रहे, इसीलिए हमें एक्सरसाइज करना होगा। दोस्तों, मैंने आपको बता दिया कि टाइम टेबल बनाना कैसे है। अब आपको टाइम टेबल खुद अपने हाथों से अपने लिए बनाना है। बनाने के बाद प्लीज़ ट्राई कीजिए उसे फॉलो करने का। डोंट वरी या डोंट फील गिल्टी अगर आप अपने टाइम टेबल को थोड़े समय के लिए फॉलो नहीं भी कर पाए तो। किसी अर्जेंट वर्क के आने की वजह से आप अपने टाइम टेबल को एक दिन फॉलो नहीं भी कर पाए, कोई बात नहीं, चलेगा। या फिर आपने अपने टाइम टेबल को आधे दिन फॉलो करा, आधे दिन फॉलो नहीं करा, ये भी चलेगा। लेकिन कभी भी आपको ये नहीं करना है कि अपने टाइम टेबल को उखाड़ के फेंक देना है, क्योंकि इससे आपकी कमजोरी ही रिफ्लेक्ट होगी। अभी ये टाइम आलसपन का नहीं है, लेजीनेस का नहीं है। आप सब एक योद्धा हो, आपको योद्धा की तरह तैयारी करनी है। हमारा जंग यानी कि हमारा एग्ज़ाम आने वाला है और उसे हमें जीतना है। Best of luck dear friends, thank you so much for watching this video till end. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ये लाइक बटन आपको दिख रहा होगा, बहुत मस्ती खोर है, जल्दी से इसे दबा दो। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाती रहती हूँ।
और रुको रुको, मुझे आपको कुछ कहना है। To all my dear viewers and all my dear subscribers, happy new year. May this year 2021 bring a lot of happiness in your life.